नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है। पर्यावरण अध्ययन के प्रैक्टिस पेपर की बात करेंगे। एनसीईआरटी का पूरा निचोड़ रहने वाला है। एनसीईआरटी के पैटर्न पर टॉप थर्टी संपूर्ण कंसेप्ट से करेंगे, क्योंकि आपका प्रैक्टिस पेपर मॉडल पेपर है। सभी नीचे कमेंट बॉक्स में यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। सारे प्रश्न संभावित प्रश्न हैं, आपके एग्जाम पर रिपीटेड प्रश्न हैं और आपके एग्जाम पर आए हुए प्रश्न पर यह प्रैक्टिस पेपर रहने वाला है। साथियों, सभी को पता होगा, ईवीएस की बात करेंगे, पर्यावरण अध्ययन की बात करेंगे, संपूर्ण कंसेप्ट का जो निचोड़ रहता है, तीस महत्वपूर्ण प्रश्न करते हैं और इसके पहले पर्यावरण अध्ययन के सिक्स प्रैक्टिस पेपर कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका आई बटन पे प्लेलिस्ट आपको लिंक मिल जाएगा। सारे सब्जेक्ट का प्रैक्टिस पेपर का लिंक यहाँ पे आपका बना दिया गया है। varg 3 mptet varg 3 practice paper, सारे सब्जेक्ट के प्रैक्टिस पेपर एक साथ प्लेलिस्ट पर आप लोगों को मिल जाएंगे। तो चलिए क्लास को शुरुआत करते हैं तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों की। जितना आप लोगों का फीडबैक हो इस प्रैक्टिस पेपर पर, आप लोगों का जितना भी स्कोर हो, आप लोग कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। पहला प्रश्न है आप लोगों के स्क्रीन पर है, माधव राष्ट्रीय उद्यान प्रदेश के किस जिले में है? धार जिले में, पन्ना जिले में, रीवा जिले में, शिवपुरी जिले में। नीचे कमेंट बॉक्स बना हुआ है, सभी प्यारे मित्र, सभी शिक्षक बंधु, भाई बहन, गृहिणी, सभी कमेंट कीजिएगा। तो माधव राष्ट्रीय उद्यान जो है प्रदेश के किस जिले में है? आपका जवाब शिवपुरी है, बिल्कुल सही बात है। D option is the right answer, correct answer हो जाएगा। माधव राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिलों में है और ग्वालियर क्षेत्र में स्थित है। यह उत्तर पश्चिम मध्य प्रदेश में है और तीन सौ चौवन वर्ग किलोमीटर पर यह फैला हुआ है। यह अनेक जंगली पर्वत, घास के मैदान, यह जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कहलाता है और यहाँ पर खैर, सलाई, धावड़ा आदि के पेड़ पाए जाते हैं और चिंकारा, चीतल, नीलगाय, सांबर, घोंसिंगा आदि जानवर आपके पाए जाते हैं। किस पर? जो शिवपुरी पर स्थित है माधव राष्ट्रीय उद्यान। आइए बात करते हैं दूसरे प्रश्न की, जो आप लोगों के स्क्रीन पर प्रश्न आ चुका है। प्रश्न पूछा जा रहा है, इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति क्या है? सभी प्यारे मित्र कमेंट कीजिएगा। विटामिन, प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट। राइट ऑप्शन क्या होगा? देखिए साथियों, आप जानते हैं इंसुलिन की जो रासायनिक प्रकृति होती है वह हमारी प्रोटीन कहलाती है। किसकी बात कर रहे हैं? प्रोटीन की बात करेंगे। Option number B is the right answer, correct answer हो जाएगा। रासायनिक संरचना की दृष्टि से इंसुलिन का एक पेप्टाइड हार्मोन है। इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति प्रोटीन है, जिसकी रचना इक्यावन एमिनो अम्ल से होती है और यह शरीर में ग्लूकोज के उपापचय को नियंत्रित करता है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि हमारे शरीर में, मानव के शरीर में ग्लूकोज के उपापचय को कौन नियंत्रित करता है? तो एमिनो अम्ल की बात करें।
आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। सभी संभावित प्रश्न हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, सभी कमेंट कीजिएगा। जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना। पौधे में अर्धसूत्री विभाजन होता है, मूल शीर्ष पर, परागकणों में, तनों में या परागकोश में होता है। देखिए पर्यावरण अध्ययन की जो हमने 1500 महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक मैराथन क्लास चलाई है, आप लोगों को प्लेलिस्ट मिल जाएगी 1500 महत्वपूर्ण प्रश्नों की पर्यावरण। वो क्लास लगभग 60 क्लास पे कंप्लीट कर चुके हैं हम, जो 60 वीडियोज के माध्यम से उस 1500 प्रश्नों को कंप्लीट किए हैं। अगर जिन्होंने वो क्लास कंप्लीट देखी होगी, ये सारे प्रैक्टिस पेपर आप लोग 25 प्लस का स्कोर करने वाले हैं। इसलिए कहते हैं जितना भी समय हो प्रैक्टिस पेपर को अटेंड करें और अपनी तैयारी को जांचें, परखें और सिलेक्शन की तैयारी को और बेहतर करें। तो पौधे में जो अर्धसूत्री विभाजन होता है वह जो आप लोग जानते हैं वह परागकोश में होता है। D option is the right answer, correct answer हो जाएगा। कोई भी डाउट हो आप लोग कमेंट अवश्य करें, फीडबैक अवश्य करें। और इसके जो पिछली क्लास है बाल विकास की जो हमने कंप्लीट की थी उसमें एक क्वेश्चन मिसप्रिंट हो गया था, वहाँ पे हमने 1 जुलाई कर दिया था मिसप्रिंट की वजह से, जबकि 1 अप्रैल 2010 है। शिक्षा अधिकार अधिनियम का लागू की अगर बात करें कब लागू हुआ था, तो वहाँ पे 2010 था, ठीक है। तो मिसप्रिंट हुआ है, काफ़ी सारे कमेंट आए हैं, तो थो-, थोड़ी बल-, थोड़ी बहुत गलतियाँ हो जाती हैं, तो जानकारी देना बहुत ही ज़रूरी होता है। बाकी आप सभी लोग ज्ञानी सर्वज्ञ व्याख्याता लोग हैं, ठीक है। तो 1 अप्रैल 2010 कर लेना है। पौधे में अर्धसूत्री विभाजन परागकोश में होता है। इसमें अर्धसूत्री, अर्धसूत्री विभाजन के बाद परागकणों का निर्माण होता है, जो वास्तव में अपरिपक्व तथा नर युग्म कोद्भिद प्रजनन के लिए पौधों पर पुष्प उत्पन्न होते हैं। पुंकेसर नर जननांग तथा अंडप मादा जननांग के रूप में होते हैं। और जो पुंकेसर होता है, पुंकेसर में पुतंतु व परागकोश होता है। देखिए परागकोश को ही पुतंतु बोला जाता है। पुतंतु आ जाए तो आप लोगों को ये मत समझिएगा कि ये क्या पूछा जा रहा है, ठीक है, पुतंतु भी आ सकता है, इसलिए ये सारा डिफिनेशन लेकर आते हैं क्योंकि इससे संबंधित भी पूछे जा सकते हैं प्रश्न। अंडप, अंडाशय, वर्तिका, वर्तिकाग्र, ये सारी चीज़ें की बात करेंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की, चौथा प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर है। जैविक समुदाय में द्वितीयक उपभोक्ता कौन होता है? देखिए खाद्य जाल से एक प्रश्न रखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा, खाद्य जाल से एक प्रश्न अवश्य आएगा। तो जैविक समुदाय में द्वितीयक उपभोक्ता कौन होता है? मांसाहारी, सर्वाहारी, शाकाहारी या डेट्रीटिवो की बात करेंगे।
तो सभी लोग जानते हैं द्वितीयक उपभोक्ता। देखिए जो प्राथमिक उपभोक्ता होता है वह हमारा क्या होता है, सभी बताइए, शाकाहारी होता है, क्योंकि पेड़ पौधे पत्तियां खाता है, हरे पेड़ पौधे पत्ते, तो प्राथमिक उपभोक्ता शाकाहारी होता है और प्राथमिक उपभोक्ता को उपभोग करने वाला द्वितीयक उपभोक्ता कहलाता है। फिर वह जैसे हिरण है, बकरी है, ये प्राथमिक उपभोक्ता हो गया और इसको जो भक्षण करेगा उसका जो भोजन बनेगा वो द्वितीयक उपभोक्ता होगा, तो वह हमारे मांसाहारी पर आ जाएगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी लोग जानते हैं वे जीवधारी जो अपना भोजन उत्पादकों अर्थात हरे पौधों से प्राप्त करते हैं प्राथमिक उपभोक्ता कहलाते हैं। उदाहरण तौर पर हिरण शाकाहारी प्राणी है, अतः यह प्राथमिक उपभोक्ता है और मांसाहारी जंतु भोजन के लिए प्राथमिक उपभोक्ता पर निर्भर होते हैं। प्रश्न भी ऐसा आज आ सकता है कि मांसाहारी जंतु भोजन के लिए किस पर निर्भर रहते हैं, तो प्राथमिक उपभोक्ता पर निर्भर रहते हैं, जबकि सर्वाहारी जंतु उत्पादक एवं उपभोक्ता दोनों पर निर्भर रहते हैं, क्योंकि सर्वाहारी हैं, ठीक है, वो पेड़ पौधे ये भी खा सकते हैं और मांस भी खा सकते हैं। पांचवा प्रश्न क्या दिया गया है, ज्वर नियंत्रण में आमतौर पर सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली औषधि Brufen, B complex, paracetamol, लिव फिफ्टी, लिव फिफ्टी टू। देखिए आप लोग जानते हैं, हम अक्सर देखते हैं गांव के इलाके में देखते हैं, ठीक है, हम गांव से जुड़े हुए हैं, मिट्टी से जुड़े हुए हैं, किसान से जुड़े हुए हैं, तो हम जानते हैं जब भी हमारे घर में कुछ दिक्कत होती है तो गांव से बोलते हैं जाओ उस बनिया की दुकान से जाना, उस चाचा के, उस अंकल की दुकान से जाना और पैरासीटामॉल की गोली ले आना। कहते हैं ना पैरासीटामॉल की बुखार के लिए एक आमतौर पे प्रचलित यह टेबलेट बन चुकी है, ठीक है। तो ज्वर नियंत्रण पे आमतौर पर, इसलिए ये शब्द दिया गया है कि आमतौर पर सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली जो औषधि है वह पैरासीटामॉल है। और ब्रूफेन किसके लिए होता है? ये दर्द निवारक के लिए होता है। दर्द दर्द बुखार हो तो ब्रूफेन ले लेते हैं। लीव फिफ्टी जो होता है वह लीवर के लिए संबंधित होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों का सभी लोग जानते हैं पैरासीटामॉल चीज़ें हैं, ठीक है। और ये जो होता है ये non steroidal anti inflammatory drugs समूह की दवाइयों में यह शामिल किया जाता है और ये आसानी से आपको मिल जाता है। और इसको क्या बोलते हैं, ओटीसी, ओवर दी काउंटर दवा। ये भी प्रश्न आ सकता है कि किसको ओवर दी काउंटर दवा बोला जाता है। ओवर दी काउंटर मतलब आसानी से मिल जाता है सभी जगह, ओटीसी पैरासीटामॉल है। अर्थात आप लोग समझ गए होंगे कि किसी भी फार्मेसी से बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से यह आप ले सकते हैं पैरासीटामॉल की टैबलेट। अगला प्रश्न है, दही निर्माण हेतु कौन सूक्ष्म जीवी उत्तरदायी है? एस्परजिलस, स्ट्रेप्टोकोकस, रेट्रोवायरस या लैक्टोबैसिलस की बात करेंगे। सभी कमेंट कीजिएगा मेरे सभी प्यारे मित्र शिक्षा बंधु जिनका सपना है गवर्नमेंट टीचर बनना, अध्यापक अध्यापिका बनना। jaiswal sir आप सभी का स्वागत अभिनंदन करते हैं। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। साथियों एग्जाम फतेह की तैयारी चल रही है, और सिलेक्शन की तैयारी चल रही है। आउट ऑफ 150 में से 125 प्लस की तैयारी चल रही है। सभी मित्र, सभी शिक्षक बंधु कमेंट कीजिएगा। तो दही निर्माण हेतु कौन सूक्ष्मजीवी उत्तरदायी है? आपका कमेंट आ चुका है, लैक्टोबैसिलस की बात करेंगे। आइए बात करते हैं सातवें प्रश्न की। बेहतरीन प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर प्रश्न दिया गया है, बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा जा रहा है और आप लोगों का फीडबैक भी उम्दा और लाजवाब मिल रहा है। मानव रुधिर वर्ग की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की थी? लैंड स्टीनर ने, जेनिक्स ने, पैटिन एवं मॉस ने, कार्ल मार्क्स ने। तो आप सभी लोग जानते हैं हम किसकी बात करेंगे। मानव रुधिर वर्ग की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की थी? तो वह आपका हो जाएगा लैंड स्टीनर की बात करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? पहला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। आप जानते हैं लैंड स्टीनर ने चार रक्त समूह ए, बी, ए बी और ओ की खोज दी। बाद में लैंडस्टीनर ने एवं वीनर द्वारा रीसस बंद में रक्त में आर एच फैक्टर की भी खोज की गई थी और लाल रक्त कणों आरबीसी में उपस्थित ग्लाइकोप्रोटीन के कारण रक्त में भिन्नता भी पाई जाती है, जिसे एंटीजन या प्रतिजन भी कहते हैं। एंटीजन प्रतिजन दो प्रकार का होता है, एंटीजन ए तथा एंटीजन बी आई। एंटीजन की अनुपस्थिति में एक विशेष प्रकार की प्रोटीन प्लाज्मा में पाई जाती है, जिसे एंटीबॉडी या प्रतिरक्षी कहते हैं। यह दो प्रकार का होता है, एक एंटीबॉडी ए, एक एंटीबॉडी बी आई होता है। अगला प्रश्न आइए जान लेते हैं, समझ लेते हैं, फीडबैक जान लेते हैं। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा कौन सी बोली लोगों द्वारा बोली जाती है? बुंदेली बोली, बघेली बोली, निमाड़ी बोली या मालवी बोली की बात करेंगे। सभी नीचे कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा कौन सी बोली लोगों के द्वारा बोली जाती है, वह आपकी और कोई नहीं साथियों, वह हो जाएगी आपकी कौन सी बोली हो जाएगी, सभी कमेंट कीजिएगा। अब आपका एक चीज़ लिख गया है तो आप सभी लोग समझ गए होंगे हम किसकी बात करेंगे, बुंदेली बोली की बात करेंगे। अर्थात साथियों आप लोगों का पहला ऑप्शन जो है यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बुंदेली बोली मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड हिस्से में बोली जाती है, जिसमें झांसी, बांदा, चित्रकूट, दतिया, टीकमगढ़, रथ, ललितपुर, सागर, दमोह, औराई, पन्ना, हमीरपुर, महोबा, बांदा, नरसिंहपुर, अशोकनगर, छतरपुर जिले आते हैं। किसकी बात करेंगे? बुंदेलखंड की, बुंदेली बोली की बात करेंगे। आपने सुना होगा बुंदेलों के हर बोलों के क्या था, एक बार हमें भूल भी रहा है कि बुंदेलों के हर बोलों के मुख हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। ठीक है ना, तो ये बुंदेल की आपने समझ लिया कि बुंदेली बोली यहाँ आपके दिया भी गया है। ठीक है, ये बांदा, झांसी, झांसी की रानी। ठीक है, तो आई होप समझ गए होंगे। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर क्या दिया गया है, देखिए एक कोष की सूक्ष्म जीव जो होता है वह क्या होता है, सभी कमेंट कीजिएगा। एक कोष की जो सूक्ष्म जीव है वह स्पाइगोयरा होता है, विषाणु होता है, पैरामीशियम होता है या हाइड्रा होता है। सभी कमेंट कीजिएगा। एक कोष की जो सूक्ष्म जीव है वह क्या कह होता है, पैरामीशियम। पैरामीशियम जो होता है वह एक कोष की सूक्ष्म जीव कहलाता है और पैरामीशियम एक कोष की प्रोटोजोआ संघ का प्राणी है। इसमें सत्य केंद्रक का अभाव होता है और यह शिलिया की सहायता से गति करता है। ठीक है, तो पैरामीशियम किसकी सहायता से गति करता है, सिलिया की सहायता से गति करता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा पादप जो है साबुन का विस्थापन है, रुद्राक्ष, रीठा, तेंदु या उपरोक्त सभी। तो सभी लोग जानते हैं, बहुत ही अच्छा नॉर्मल सा प्रश्न है कि ऐसा उत्पाद जो साबुन का विस्थापन है वह रीठा जो है ये साबुन का विस्थापन हो जाता है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित वाहिनी ईंधनों में से किसको आजकल पर्यावरणीय स्नेही माना जाता है? डीजल, पेट्रोल, द्रवित पेट्रोलियम गैस, संपीड़ित प्राकृतिक गैस। देखिए ये तीनों जो दो गए हैं ये प्रदूषण से संबंधित है, सभी लोग जानते हैं। जो संपीड़ित गैस है यह ईंधनों के लिए आजकल सबसे पर्यावरण स्नेही माना जाता है, क्योंकि यह पर्यावरण प्रदूषण कम उत्पन्न करती हैं या ना के बराबर। संपीड़ित गैस जिसे हम सीएनजी के नाम से जाने हैं, या सीएनजी पर्यावरण स्नेही गैस कही जाती है। मानक वायुमंडलीय दाब पर प्राकृतिक गैस जितना आयतन घेरती है उसके एक प्रतिशत से भी कम आयतन तक प्राकृतिक गैस को संपीड़ित कर संपीड़ित करके क्या किया जाता है, सीएनजी का उत्पादन किया जाता है। अगला प्रश्न है, किसी परितंत्र में तत्वों का चक्रण कहलाता है? जैव भू रासायनिक चक्र, भू वैज्ञानिक चक्र, रासायनिक चक्र या इनमें से कोई नहीं। तो किसी भी परितंत्र में तत्वों का जो चक्रण कहलाता है वह जैव भू रासायनिक चक्र कहलाता है। अगला प्रश्न क्या दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन से पौधे दूर दूर प्रसारित होंगे? जी हाँ, बीजाणु द्वारा जो प्रकीर्णित पौधे होंगे, बीज द्वारा प्रकीर्णित पौधे, फल द्वारा प्रकीर्णित पौधे या कायिक जनन द्वारा वितरित। तो आप जानते हैं, समझते हैं, ज्ञानी सर्वव्याख्याता हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, किसान से जुड़े हुए हैं, खेती से जुड़े हुए हैं, मिट्टी से जुड़े हुए हैं कि ऐसे पौधे जो दूर दूर प्रसारित किए जाते हैं वह फल द्वारा प्रकीर्णित पौधे की बात करेंगे। आप जानते हैं कि बहुत से फल हल्के होने के कारण हवा द्वारा दूर तक उड़ जाते हैं। कुछ फलों के ऊपर बने नुकीले हिस्से जानवरों को बाल या चमड़े पर चिपक कर इधर उधर बिखर जाते हैं। जल द्वारा भी यह कार्य बहुत से समुद्र तट के पौधे में होता रहता है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। जब एक जीव लाभ लेता है बगैर दूसरे सहजीवी जीव को प्रभावित किए तो वह परजीवी कहलाता है, सहभोजी कहलाता है, मृतोपजीवी कहलाता है या सहजीवी कहलाता है। सभी कमेंट करेंगे मेरे सभी प्यारे मित्र, सभी शिक्षक बंधु, प्रत्येक भाई बहन गृहिणी जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, गवर्नमेंट टीचर बनना।
तो जब एक जीव लाभ लेता है बगैर दूसरे सहजीवी जीव को प्रभावित किए तो वह कहलाता है सहभोजी, मतलब उसके सहभोजिता से। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल आर्किड हो गया, आरोही एवं कंठलताएं हो गई। ठीक है, ये सहजीविता में दोनों जीव जो है परस्पर। <clears throat> आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। जब मोर सांप को खाता है, सांप कीड़ों को खाता है और कीड़े हरे पौधों को खाता है, तो जो मोर का पोषण तल होगा प्राथमिक उपभोक्ता, अंतिम, प्राथमिक या खाद्य पिरामिड के शीर्ष पर। देखिए जब मोर क्या होता है, सांप को खाता है। ये मोर है, मोर किसको खा रहा है? सांप को खा रहा है। फिर सांप क्या कह रहा है? कीड़ों को खा रहा है। तो यहाँ पे क्या कर लेंगे, सांप किसको खा रहा है? कीड़ों को खा रहा है। कीड़ों किसके खा रहा है? हरे पौधे को खा रहा है। तो मोर जो हो गया वह हमारा क्या कहलाएगा? खाद्य पिरामिड के शीर्ष पर हो जाएगा। ठीक है, इसलिए हमारा डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं हरे पौधे उत्पादक, कीड़े प्राथमिक उपभोक्ता, सांप द्वितीयक उपभोक्ता और मोर तृतीयक उपभोक्ता हो गया, इसलिए अंतिम शीर्ष की बात करेंगे। इनमें से कौन सा कायांतरित शैल का उदाहरण है? देखिए कायांतरित शैल की बात की जा रही, बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर या चूना का पत्थर। तो कायांतरित शैल का जो उदाहरण कहलाता है वह हमारा क्या कहलाता है? संगमरमर के पत्थर। तो यहाँ पर आप लोगों का C option is the right answer, correct answer हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं ताप, दाब और रासायनिक क्रियाओं के कारण अग्नि और अवसादी चट्टानों के स्वरूप में परिवर्तन होने से रूपांतरित चट्टान या कायांतरित शैल का निर्माण होता है। किससे होता है? ताप, दाब, रासायनिक क्रियाओं के कारण अग्नि और अवसादी चट्टानों के स्वरूप में परिवर्तन होने से रूपांतरित चट्टान या कायांतरित शैल का निर्माण होता है। और ग्रेनाइट अर्थात अग्नि का नाइस तथा चूने के पत्थर अवसादी का संगमरमर के रूप में परिवर्तन जो है कायांतरित शैल के प्रमुख उदाहरण है। और कभी-कभी रूपांतरित शैल का भी रूपांतरण हो जाता है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का कौन सा जिला शहद का सबसे बड़ा उत्पादक है? मुरैना, छतरपुर, शिवपुरी, होशंगाबाद। सभी कमेंट कीजिएगा। मध्य प्रदेश का ऐसा जिला जो शहद का सबसे बड़ा उत्पादक माना जाता है, सभी कमेंट कीजिएगा। हम बात करें साथियों मुरैना शहर की बात करेंगे। जी हाँ, मुरैना जिला जो है मध्य प्रदेश का शहद का सबसे बड़ा उत्पादक माना जाता है। मध्य प्रदेश में मुरैना, मुरैना में जो है, मुरैना जिला में 2500 किलोग्राम शहद का उत्पादन होता है। जी हाँ साथियों, अगला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। राज्यसभा में होने वाली सभाओं की अध्यक्षता कौन करता है? उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री जी या भारत के मुख्य न्यायाधीश की बात करेंगे। तो राज्यसभा में होने वाली सभाओं की अध्यक्षता कौन करता है? उपराष्ट्रपति, ये ध्यान दीजिएगा। ठीक है, जो राज्यसभा में सभा होती है उसकी अध्यक्षता कौन होता है? उपराष्ट्रपति होते हैं। और वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है, नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा, क्योंकि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, राष्ट्रपति सभी लोग जानते हैं, किसकी बात करेंगे? रामनाथ कोविंद जी की बात करेंगे। ठीक है, लेकिन उपराष्ट्रपति जो है कौन है, आप लोगों को कमेंट करके अवश्य बताना है।
और किस अनुच्छेद के? अनुच्छेद चौंसठ के अनुसार उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा और अन्य कोई लाभ का पद यह ग्रहण नहीं करेगा। राज्यसभा में होने वाली सभाओं की अध्यक्षता उपराष्ट्रपति करता है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्न में से किस मिट्टी का विस्तार भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है? काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, बलुई मिट्टी। सभी कमेंट कीजिएगा। कल हमने बात किया था काली मिट्टी के बारे में कि लावा के द्वारा जो पिघलने से बनता है वह हमारी काली मिट्टी है और यह कपास के लिए जानी जाती है। गुजरात की बात करेंगे, ठीक है, कल हमने चर्चा किया। और आज के प्रैक्टिस पेपर पर किस मिट्टी का विस्तार जो है भारत के सर्वाधिक क्षेत्र की बात कर रहे हैं तो हो जाएगा वह जलोढ़ मिट्टी। क्यों होगा? क्योंकि भारत के कछारी मिट्टी, जी हाँ, जलोढ़ मिट्टी को कछारी मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। यह सर्वाधिक क्षेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी है। यह मिट्टी देश के 40 प्रतिशत भागों में लगभग 15 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर विस्तृत है और यह मिट्टी पंजाब से असम तक के विशाल मैदानी भाग के साथ साथ नर्मदा, ताप्ती, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी घाटियों में यह फैली हुई है। अगला प्रश्न है, जो शाकाहारी जंतु भोजन के लिए हरे पेड़ पौधों का निर्भर रहते हैं वह प्रथम चरण उपभोक्ता, द्वितीय चरण, तृतीय चरण उपभोक्ता या उपभोक्ता कहलाते हैं। तो आप जानते हैं जो शाकाहारी जंतु हैं पेड़ पौधों पर निर्भर रहते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता की बात करेंगे या प्रथम चरण के उपभोक्ता हो जाएंगे, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। और प्राथमिक भोक्ता अर्थात शाकाहारी भी कहा जाता है। और चरने वाले पशु जैसे बकरी, खरगोश, ऊंट, गाय, हिरन, टिड्डा, चूहा, ये सारे आपके प्राथमिक भोक्ता के श्रेणी पर आते हैं। अगला प्रश्न है, प्लेग क्या है? विषाणु जनित बीमारी, जीवाणु जनित बीमारी, कवक जनित बीमारी या खनिज जनित बीमारी हो जाएगी। तो सभी लोग जानते हैं, काफ़ी बार पूछा गया प्रश्न है, ctet में पूछा गया प्रश्न है, यूपी टेट में पूछा गया प्रश्न है, आपके mptet, reet, reet एग्जामों पर पूछा गया प्रश्न है। तो ये संभावित प्रश्न है, रिपीटेड प्रश्न है। तो प्लेग जो है ये जीवाणु जनित बीमारी की बात करेंगे, ठीक है। प्लेग एक जीवाणु, एक संक्रामक या संसर्ग रोग की भी बात करेंगे और जो कि एक विशेष जीवाणु पश्चुरेला पेस्टिस द्वारा होता है। यह रोग सर्वप्रथम चूहे को होता है। चूहे के शरीर पर पिस्सू रहते हैं जो इनका संदूषक, संदूषित रक्त चूसते हैं और फलस्वरूप रोग के जीवाणु पिस्सुओं में पहुंच जाते हैं और पिस्सुओं से काटने से रोग जीवाणु मानव शरीर में पहुंचकर प्लेग रोग उत्पन्न करते हैं। अगला प्रश्न है, गैसीय अपशिष्ट क्या है? सब्जी एवं फलों के छिलके, घरों से नालियों का गंदा पानी, खेत खलिहानों से निकलने वाला कचरा या लकड़ी कोयला से जलने वाला धुआं। तो आप जानते हैं, समझते हैं कि जो गैसीय अपशिष्ट है साथियों वह लकड़ी कोयला से जलने वाले धुआं, क्योंकि गैस की बात करेंगे, ठीक है, तो लकड़ी कोयला जलने वाले धुआं की बात करेंगे।
अगला प्रश्न दिया गया है कि इकोसिस्टम की सही परिभाषा क्या है? पारिस्थितिकी की बात कर रहे हैं। परस्पर क्रिया करने वाला जीव समुदाय, किसी स्थान पर अजीवी घटक, पृथ्वी और वायुमंडल का क्षेत्र जहाँ जीव रहते हैं, जीव समुदाय और उसके वातावरण का संतुलित तंत्र। तो इकोसिस्टम अर्थात पारिस्थितिकी की बात कर रहे हैं, सही परिभाषा जो है वह जीव समुदाय और उसके वातावरण का संतुलित तंत्र हो जाएगा। D option is the right answer, correct answer हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की जो आप लोगों के स्क्रीन पर है। मानव विकास के क्रम में दो पैरों पर चलने का सबसे बड़ा लाभ क्या है? शरीर को अच्छी प्रकार आधार देना, शरीर का भार कम होना, हाथ स्वतंत्र रूप से मस्तिष्क की आज्ञा अनुसार जो है कार्य करते हैं, या अधिक चेल, अधिक तेज चाल। बहुत अच्छा प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। तो मानव विकास के क्रम में देखा जाए तो दो पैरों पर चलने का जो सबसे बड़ा लाभ है वह होता है कि हाथ स्वतंत्र रूप से मस्तिष्क के आज्ञा अनुसार जो है कार्य कर सकते हैं, क्योंकि चार पैर हो जाएंगे तो हमारे हाथ भी चलने लगेंगे, ठीक है। तो सबसे अच्छा यह लाभ मिल रहा है, ठीक है। जो हम दो पैरों के मानव विकास में दो पैरों से चल रहे हैं तो हाथ हमारे स्वतंत्र हो जाते हैं, जो मस्तिष्क के आज्ञा अनुसार जो है कार्य करते हैं। आप देखते होंगे कहीं भी खुजली होती तो हाथ तुरंत पहुंच जाता है, ठीक है। ये हमारे मस्तिष्क पर पहले संकेत जाता है, संदेश जाता है, फिर वह संदेश हाथ पर जाता है, तब फिर हाथ जाता है, ठीक है। तो ये डिटेल्स इतना नहीं पूछा जाता। बाकी बात करेंगे अगले प्रश्न की। भूकंप की तीव्रता नापने के यंत्र को क्या कहा जाता है? सभी लोग जानते हैं, फिजियोग्राफ, सिस्मोग्राफ, कार्डियोग्राफ, बैरोग्राफ। सभी लोग जानते हैं भूकंप की तीव्रता के नापने के यंत्र को सिस्मोग्राफ कहा जाता है। और सिस्मोग्राफ यंत्र में रिक्टर पैमाना रहता है। रिक्टर तीव्रता लघुगणकीय पैमाने पर आधारित होती है। अब ये यहाँ से प्रश्न क्रिएट किए जा सकते हैं जब अगर थोड़ा लेवल कठिन करेगा कि रिक्टर तीव्रता जो है किस पैमाने पर आधारित होते हैं, तो लघु गणिकीय पैमाने पर आधारित होते हैं। रिक्टर पैमाने पर कितने से कितने तक संख्या को बीच में अंकित रहती है, तो एक से लेकर दस तक संख्याएं की जो उसमें रिक्टर पैमाने पर अंकित रहती है। और प्रत्येक अंक जो होता है सिस्मोग्राफ पर दस गुने आयाम की वृद्धि को दर्शाता है। मतलब एक अंक से दूसरे गया तो मतलब इससे मान लीजिए पहले पाँच है तो जब दूसरे में पचास आएगा तब वह दूसरे नंबर पर जाएगा, दस गुना कहला जाता है। उसमें अंतर क्या है, दस गुना का हो जाता है। आयाम मतलब यही होता है। जबकि प्रत्येक अंक पर ऊर्जा जो है बत्तीस गुनी जो है मुक्त होती है। और सभी लोग जानते हैं तीव्रता की भूकंपीय तरंग छः औंस I N T ऊर्जा निर्मुक्त होती है। औंस किससे नापा जाता है? औंस से यह दर्शाया जाता है। ये यूनिट की बात करेंगे।
रामायण कला संग्रहालय मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? पन्ना में, भोपाल में, शिवपुरी में, ओरछा में। सभी कमेंट कीजिएगा। रामायण कला संग्रहालय जो है मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो आपके ओरछा, जितने भी ओरछा के हैं, ओरछा जिले के निवासी हैं, मेरे भाई बहन शिक्षक बंधु हैं, नीचे कमेंट कीजिएगा। और सभी प्यारे मित्र जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, पर्यावरण में 28 प्लस का स्कोर प्राप्त करना, जी हाँ 25 से लेके यहाँ पे अधिकतम जो है 28 प्लस का स्कोर करना ही करना है ईवीएस में, इसलिए इतनी मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, क्योंकि आपके सपने साकार हो सके। आप जो मेहनत कर रहे हैं उससे हम केवल आपकी मदद कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो अपने आप पे मेहनत कीजिए, अपने आप पर गर्व कीजिए, अपने माता-पिता के सपने को साकार कीजिए, क्योंकि आप ही हैं जो अपने अपने माता-पिता के सपने को साकार कर सकते हैं। आपको अपनी और अपने माता-पिता की लाइफ को बदल सकते हैं साथियों। ये मौका, ये मौका बार-बार नहीं मिलता है। इस मौके पे अपना जो है भविष्य लिख दीजिए और सिलेक्शन का नाम सुनहरे अक्षरों से लिख दीजिए, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर सर्वोपरि है। तो रामायण कला संग्रहालय मध्य प्रदेश पे कहाँ पर है स्थित है? ओरछा की बात करेंगे, जिसे निवाड़ी की बात करेंगे। मध्य प्रदेश का साथियों पहला जैव आरक्षित मंडल कहाँ पर स्थित है? Panna tiger reserve, Pachmarhi, Kanha national park, Pench राष्ट्रीय उद्यान। तो मध्य प्रदेश का पहला जैव आरक्षित मंडल कहाँ पर स्थित है? हम बात करेंगे पचमढ़ी की। अगला प्रश्न दिया गया है, निरीक्षण विधि की विशेषता नहीं है, यह एक मनोवैज्ञानिक विधि है, यह प्रत्यक्ष अनुभवों पर आधारित है, यह एक बाल केंद्रित विधि है जिसमें शिक्षक एक प्रशासक के रूप में होता है, कि यह विधि विभिन्न सर्वेक्षणों द्वारा अपनाई जाती है। तो निरीक्षण विधि की बात करेंगे तो निरीक्षण विधि की क्या विशेषता नहीं है यह पूछा जा रहा है। सभी कमेंट करेंगे। तो देखिए सभी लोग जानते हैं कि निरीक्षण विधि यह एक मनोवैज्ञानिक विधि है, यह प्रत्यक्ष अनुभवों पर आधारित है और यह विधि विभिन्न सर्वेक्षणों द्वारा अपनाई जाती है। लेकिन जो आपका ऑप्शन नंबर बी दिया गया, सी दिया गया है कि यह बाल केंद्रित विधि है जिसमें शिक्षक एक प्रशासक के रूप में होता है, तो निरीक्षण विधि की विशेषता आपकी तीसरी वाली नहीं होगी। आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। देखिए क्या-क्या होती हैं, योजना बनाना, आवश्यक तैयारी करना, व्यवहार का निरीक्षण करना, निरीक्षण कार्य का विश्लेषण और व्याख्या करना, सामान्यीकरण करना। इस प्रकार की निरीक्षण विधि एक मनोवैज्ञानिक विधि है, यह प्रत्यक्ष अनुभवों पर आधारित है और यह विधि विभिन्न सर्वेक्षणों द्वारा अपनाई गई है। आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की जो आप लोगों के स्क्रीन पर है। प्रश्न क्या पूछा जा रहा है ध्यानपूर्वक समझिएगा। पर्यावरण शिक्षा में समस्या समाधान विधि का गुण है लक्ष्य केंद्रित विधि, सृजनात्मक विधि, चयनात्मक विधि या उपयुक्त विधि की बात करेंगे। तो आप जानते हैं, समझते हैं कि पर्यावरण शिक्षा में समस्या समाधान विधि का जो गुण है वह लक्ष्य केंद्रित विधि भी है और सृजनात्मक विधि भी है और चयनात्मकता की भी बात करेंगे। अर्थात यहाँ पर जो उपयुक्त सभी डी ऑप्शन दिया गया है वह साथियों सर्वथा सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं इस प्रैक्टिस पेपर की बात करेंगे। इस प्रैक्टिस पेपर का तीसवां प्रश्न की बात करेंगे।
क्या प्रश्न पूछा जा रहा है, ध्यानपूर्वक समझिएगा कि प्रेक्षण विधि की सीमाएं पूछी जा रही हैं। क्या पूछा जा रहा है दोस्तों? प्रेक्षण विधि की जो है सीमाएं पूछी जा रही हैं कि यह विधि मितव्ययी नहीं है, इस विधि में प्रेक्षण सूक्ष्मता से ना करने पर प्राप्त परिणाम अधिक वैध एवं अविश्वसनीय नहीं होते हैं। या आपसे पूछा जा रहा है इस विधि से व्यक्ति के आंतरिक व्यवहारों का अध्ययन संभव नहीं है, या उपयुक्त सभी की बात करेंगे। देखिए प्रेक्षण विधि की सीमाओं के बारे में अगर जानें कि ये जो आपके तीनों ऑप्शंस दिए गए हैं, ये तीनों ऑप्शन जो है प्रेक्षण विधि की सीमाएं हैं। क्या हो जाएंगे ये तीनों जो हैं, इसलिए डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अर्थात समझ गए हैं कि प्रेक्षण विधि प्राय पर्यावरण अध्ययन, सामाजिक विज्ञान, मनोवैज्ञानिक या मनोविज्ञान एवं सांख्यिकी आदि के क्षेत्र में उपयोग में लाई जाने वाली एक विधि है और इसमें एक नमूने का अध्ययन करके उस पर पूरी आबादी के विषय में निष्कर्ष निकाला जाता है। और इस विधि में लिया गया स्वतंत्र चर अनुसंधानकर्ता के नियंत्रण में नहीं होता है। इसे अप्रेक्षी विधि भी कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, किसकी बात करेंगे? प्रेक्षण विधि को अप्रेक्षी विधि भी कहते हैं। और प्रेक्षण विधि की क्या-क्या सीमाएं हैं, आइए जान लेते हैं। प्रेक्षण विधि की सीमाएं हैं, यह विधि मितव्ययी नहीं है, अर्थात ऐसे ही कहते हैं ना मितव्ययिता, तो मितव्ययिता नहीं है। इस विधि में प्रेक्षण सूचना से ना किया जाए तो परिणाम वैध व विश्वसनीय नहीं रहेगा, इसलिए सूक्ष्मता से किया जाना चाहिए। इस विधि से व्यक्ति के आंतरिक व्यवहारों का अध्ययन नहीं किया जा सकता। ये भी याद है किसी प्रेक्षण विधि से जो है आपके व्यक्ति के आंतरिक व्यवहारों का जो है अध्ययन नहीं किया जा सकता है। और हम एक ही बात कहना चाहेंगे, आदर्श, अनुशासन, मर्यादा, परिश्रम, ईमानदारी तथा उच्च मानवीय मूल्यों के बिना किसी का जीवन जो है महान नहीं बन सकता है। और अपने लक्ष्य के लिए हमेशा जोशीले और जुनूनी बनिए और विश्वास रखिए, परिश्रम का फल सफलता ही। सिलेक्शन सर्वोपरि है। मैं आपके साथ jaiswal sir मिलता हूं जल्द ही नेक्स्ट क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का, शुभ रात्रि दोस्तों।